नमस्कार। आज के इस विशेष कार्यक्रम में आप सभी का बहुत स्वागत, अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ निधीश गोयल। ये क्षण अपने आप में विशेष इसलिए हो जाता है कि आ, आ, एक बड़े महापुरुष ने कहा था कि ये वंदन की धरती है, ये अभिनंदन की धरती है, यहाँ का कंकर कंकर शंकर है। और जब हम शंकर की बात करते हैं, रामेश्वर की बात करते हैं, तो वहीं रामेश्वर के तीर्थ पर भगवान श्री राम ने जब शिवलिंग की स्थापना की तो उस रामेश्वर को कहा गया कि राम ही जिसके ईश्वर हैं स रामेश्वर, या राम के जो ईश्वर हैं वह रामेश्वर। अब वहीं राम के नाम से जो राम, जिनके बारे में कहते हैं कि राम तेरे मन में है, राम मेरे मन में है, मन से रावण जो निकाले राम उसके मन में है। राम किसके मन में नहीं है? राम भारत के इतिहास पुरुष हैं, राम भारत के आध्यात्मिक पुरुष हैं, राम इस देश की आत्मा में बसते हैं, रचते हैं। और 500 वर्षों के संघर्ष का परिणाम हमें निरूपित होते हुए दिख रहा है जब 22 जनवरी 2024 कूर्मा द्वादशी के दिन कितने ही राम भक्तों के बलिदान स्वरूप भगवान श्री राम लल्ला की मूर्ति की उसकी प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है। भगवान अपने घर में जा रहे हैं और हम अपने जीवन काल में सौभाग्य के उस पल का अनुभव करने जा रहे हैं। क्या है उस AYODHYA DHAM का महत्व, क्या है उसका वर्तमान जिससे उसके भवितव्य की रचना होनी है? आज इसी पर हम लोग एक विशेष चर्चा करने जा रहे हैं। हमारे साथ में स्टूडियो में पधारे हैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के क्षेत्रीय संघ चालक डॉक्टर रमेश चंद्र अग्रवाल जी। रमेश जी, आपका बहुत स्वागत, अभिनंदन। डॉक्टर साहब, चूंकि हमने महत्व की बात की और अयोध्या इसके नाम से ही स्पष्ट आता है जिसे युद्ध में कभी ना जीता जा सके, और भगवान श्री राम के बारे में कहते हैं जिन्होंने कभी धर्म का मार्ग नहीं छोड़ा और किसी अधर्मी को भी कभी नहीं छोड़ा। तो ऐसे में उस AYODHYA DHAM का महत्व और कैसे वो बात आगे चली और आज हम उस पल का दर्शन कर रहे हैं।
वास्तव में यह अयोध्या यह एक कोई सामान्य नगर शहर इतना नहीं है। तो अपने वेदों में भी अयोध्या का वर्णन है, रामायण में वाल्मीकि जी ने भी अयोध्या का एक पवित्र स्थान के रूप में वर्णन किया है और अपने हिंदू मनीषियों ने जो सप्त ऐसे स्थान है जहाँ से मोक्षदायी स्थान है, उनमें से प्रथम स्थान यह अयोध्या को ही कहा है। यह अयोध्या जहाँ कोई युद्ध न हो, यह अवध का क्षेत्र जहाँ किसी का वध नहीं हो, इस प्रकार का यह जो पवित्र स्थान है, यह पवित्र स्थान मनु ने यह स्थापना की मनु के इक्ष्वाकु वंश में से लेकर के और यह रघुकुल तक यह बहुत बड़ा लगभग चौंसठ महाप्रतापी राजा भगवान राम तक अयोध्या के ऐसे राजा हुए हैं। इस प्रकार का इतिहास हमको ध्यान में आता है। और अयोध्या के उत्तर में यह सरयू नदी है। यह पतित पावनी ऐसी सरयू नदी जिसको रामगंगा के नाम से, भगवान राम के कारण से रामगंगा के नाम से भी जाना जाता है और यह त्रिनेत्रा भी कहलाती है और गुरु वशिष्ठ जी के कारण इसको विशिष्टि भी कहा जाता है। इस प्रकार की यह जो पवित्र नदी है, उस नदी में ही भगवान राम ने ये लोक की यात्रा समाप्त करके समाधि ली। ऐसी उस पवित्र नदी के किनारे पर बैठ करके संपूर्ण हिंदू समाज के लोग, भारतवासी, यह भगवान राम की बाट जो रहे हैं कि ऐसे हमारे पापों को नाश करने वाले, हमारे जीवन में सब प्रकार के श्रेष्ठ जीवन बनाने वाले ऐसे भगवान राम के हमको दर्शन होंगे। इसलिए सरयू के बारे में कहा है, गंगा बड़ी गोदावरी, तीर्थ बड़ा प्रयाग, सबके सबसे उत्तम अयोध्या जहाँ राम लिए जन्म अवतार। इस प्रकार का हमको दिखाई देता है। यह अयोध्या नगरी यह केवल सनातन धर्म का ही नहीं तो जैन और बौद्ध ऐसे दोनों संप्रदायों का, दोनों ऐसे श्रेष्ठ जिनसे जीवन का उत्कर्ष होता है, ऐसे आध्यात्मिक धाराओं का भी बहुत पवित्र स्थान है। यहाँ भगवान बुद्ध ने सोलह वर्षों तक तपस्या की और यहाँ भगवान आदिनाथ और ऋषभदेव जिनको जाना जाता है, ऐसे भगवान ने भी यहाँ पर साधना की, उनका जन्म स्थान यह रहा है। इस प्रकार का यह जो अयोध्या नगरी है, इसका धार्मिक, सामाजिक इस प्रकार का एक विशेष महत्व है।
चूँकि हम इतिहास से आगे बढ़ चुके हैं और बड़ी महत्व की बात यह भी होती है डॉक्टर साहब कि इतिहास से हमें प्राणवायु लेनी होती है, इतिहास से हमें सीखना होता है, अपने वर्तमान को बनाना होता है जिससे कि भविष्य की रचना की जा सके। और ये जो समय है जब देश की स्वतंत्रता के, स्वाधीनता के उन्नीस सौ सैंतालीस से हम बात करें तो 2022 तक 75 वर्ष पूरे हुए। प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसे अमृत काल के नाम दिया अगले 25 वर्षों का। तो अगले ही वर्ष एक साल बाद में तो 2024 में हम जब भगवान श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है, तो अगर हम थोड़ा सा इसके ऊपर और बात करें कि इससे भारत के भवितव्य की जो आपने शुरुआत में बात की थी कि उसका एक नियोजन होने वाला है, तो वो बहुत महत्व की बात हो जाती है। और पूरे विश्व के लिए कई बार ऐसा लगता है कि जो तीन दो पोल्स पोलर हुआ करते थे कि एक मक्का है, दूसरा वेटिकन है, तो एक तीसरे पोल के रूप में श्री AYODHYA DHAM जो है वो उभरने वाला है।
यह जो युगांतकारी घटनाक्रम होने वाला है, जिसके सौभाग्य से हम सब लोग साक्षी होने वाले हैं, ऐसे इस युगांतकारी घटनाक्रम के पश्चात अपने देश में और विश्व भर में एक सात्विक परिवर्तन होने वाला है।
जी,
लेकिन उसके पूर्व आज की इस नई पीढ़ी को यह कैसा संघर्ष आज़ादी के बाद में हुआ, इसका संक्षेप में घटनाक्रम निवेदन करना चाहता हूं कि यह राम जन्म स्थान पर इसके मुक्ति का एक आंदोलन चला।
जी, जी बिल्कुल,
उस आंदोलन का नेतृत्व विश्व हिंदू परिषद ने और संतों ने किया।
जी,
संपूर्ण देश भर के संतों ने विभिन्न प्रकार के आयोजनों के द्वारा यह आंदोलन को जन जन तक पहुंचाया और प्रत्येक जन में बैठे राम को जगाया और बहुत बड़ी मात्रा में देश के लगभग ढाई लाख स्थानों से भी अधिक गांवों में रामशिला पूजन के कार्यक्रम हुए और एक एक गांव से संपूर्ण ग्राम के लोग श्रद्धापूर्वक सवा सवा रुपया देकर के और रामशिलाओं का पूजन करके विदा करते थे, ढोल नगाड़े बजाकर उत्साहपूर्वक। और ऐसी ढाई लाख गांवों से एकत्र रामशिलाएं यह अयोध्या जी में एकत्र हुई और उसके पश्चात राम ज्योति के कार्यक्रम और तत्पश्चात जन्म स्थान पर भव्य मंदिर के निर्माण के लिए शिलान्यास।
जी,
तो यह जो बड़ा आंदोलन सतत चलता रहा, यह पिचासी से लेकर के और चला, उसके पश्चात यह किस प्रकार से न्यायालयों के अधीन हो गया और तारीख पर तारीख दिए गए और 9 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को उसका शिलान्यास अपने ही देश के एक हरिजन बंधु श्री कामेश्वर चौपाल के द्वारा संपन्न हुआ। भगवान राम की असीम अनुकंपा से यह सुप्रीम कोर्ट ने यह 9 नवंबर 2019 को सात जजों की बेंचों ने निर्विराद निर्विरोध रूप से बहुत अच्छा ऐसा निर्णय दिया और यह रामलला का भव्य मंदिर का निर्माण यह हो, इस प्रकार का मार्ग प्रशस्त हुआ। तत्पश्चात केंद्र सरकार ने राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र इस नाम से यह एक ट्रस्ट न्यास का निर्माण किया और उसके माध्यम से यह सारा काम हुआ है। और तत्पश्चात हम अब आगामी 22 जनवरी को रामलला के की मूर्ति का यह प्राण प्रतिष्ठा का भव्य कार्यक्रम संपूर्ण भारत और संपूर्ण विश्व देखेगा और उससे सभी लोग उत्साहित हैं।
तो यह केवल एक और मंदिर का निर्माण नहीं है।
जी।
तो इस मंदिर के निर्माण के साथ साथ ही अपने इस भारतवर्ष के राष्ट्र मंदिर का निर्माण होना है और उसके साथ साथ में ही हिंदुत्व का जो इस विश्व को योगदान होना है, माने हिंदुत्व यह विश्व के कल्याण का मार्ग है और उसके अनुरूप भारत का जीवन होगा और संपूर्ण विश्व उससे प्रेरणा लेगा और वह जो भारत का हिंदुत्व का एक लक्ष्य है, उसका भारत का जो जीने का लक्ष्य है विश्व के कल्याण का, वह साकार होगा, ऐसा हमको दिखाई देता है।
बिल्कुल।
शासन तो अपने स्तर पर सब कुछ करेगा ही, किंतु प्रत्येक नागरिक का भी इस दृष्टि से कोई न कोई कर्तव्य है और वह कर्तव्य हम सब लोग समझें और उसके अनुरूप हमारे जीवन में आचरण आए, इस प्रकार का इसके पीछे का भाव है।
बिल्कुल।
अपने मनीषियों ने, अपने आर्ष पुरुषों ने, अपने ऋषियों ने ये कहा है, शिवो भूत्वा शिवम यजेत, शिव की पूजा शिव बनकर के करना है और ऐसा करना है तो मेरे जीवन में भी श्रेष्ठताओं का निर्माण होना चाहिए।
बिल्कुल।
यह जो रामत्व है, राम के जीवन के श्रेष्ठ गुण, इसीलिए हम बोलते हैं मर्यादा पुरुषोत्तम राम। तो उन्होंने सब प्रकार की भूमिकाएं ये करके हमको अपने जीवन से सिखाई है। वो चाहे समाज में समरसता का भाव हो, वो शबरी के जूठे बेर खाना हो, वो जंगल जंगल भटक करके संपूर्ण वनवासियों को संगठित करने का काम हो, ऐसे सारे काम भगवान राम ने अपने जीवन से सिखाए हैं। भाई कैसा हो, पति कैसा हो, पुत्र कैसा हो, ऐसी सारी भूमिकाएं हमको सिखाई है भगवान राम ने।
जी।
उसके अनुरूप हमारा जीवन बने, इस प्रकार का लक्ष्य इसके पीछे का है। तो सामान्य व्यक्ति को राम जगाने का मतलब क्या, उसको क्या करना? अपने यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघ चालक जी ने इस दृष्टि से करणीय क्या हो सकता है जिससे कहा जाएगा कि हमारे में रामत्व का जागरण हो रहा है, तो उसके कुछ बिंदु, उसके कुछ करणीय कार्य बताए हैं।
जी।
उसमें से एक है अपना यह जो भारत की परिवार व्यवस्था है, यह आज भी विश्व को बहुत बड़ी देन है।
जी। बिल्कुल।
और यह परिवार व्यवस्था सुदृढ़ हो, श्रेष्ठ हो, हिंदुत्व के जीवन के अनुरूप हो, सनातन धर्म के अनुरूप हो, इस प्रकार का प्रयत्न हमें से प्रत्येक को करना चाहिए। तो उसकी दृष्टि से अपने परिवार में ये मंगल संवाद हो, अपने परिवारों में माताओं बहनों का सम्मान हो।
बिल्कुल।
यह जो बाहर बहुत सारे ऐसे घटनाक्रम हो रहे हैं जिसमें महिलाओं पर अत्याचार हो रहे हैं, आखिर तो अत्याचार करने वाला किसी न किसी परिवार का पुरुष ही तो है।
ठीक बात है।
तो उसको संस्कारित करना, यह परिवार में ही होगा। और इस प्रकार के ये परिवार के भाव, परिवार में स्वदेशी वस्तुओं का उपयोग, स्वदेशी के प्रति श्रेष्ठता का भाव, स्वाभिमान का भाव यह होता है कि नहीं होता, इसकी चिंता करना।
जी बिल्कुल। ठीक।
परिवार में ही समरसता का भाव, हमारे अड़ोस पड़ोस में ही कोई अनुसूचित जाति, जनजाति के बंधु रहते हैं, कुछ गरीब परिवार रहते हैं, उनके योगक्षेम की चिंता, उनके सब प्रकार की चिंताएँ हमारा परिवार करता है कि नहीं करता, यह सारे विषय यह भी हमको सबको अपने जीवन में, अपने परिवारों में करना चाहिए।
ठीक बात। एग्जैक्टली, ये विषय भी करने चाहिए। और मुझे लगता है कई बार हम लोग जब सुनते आए हैं कि रघुकुल रीति सदा चले आई, प्राण जाए पर वचन न जाई, ऐसा हम रघुकुल की बात तो हमने सुनी है। हम रामवंशी हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं, और रामवंशी होने के लिए हमको क्या क्या करना चाहिए। आपने डॉक्टर साहब जो बात की, रामत्व की बात की, आपने हिंदुत्व की बात की, और ये दोनों चीजें हमें अपने परिवार में देखनी है, अपने व्यक्ति में देखनी है, अपने उसमें प्रामाणिकता में देखनी है। जो भगवान श्री राम का ये मंदिर बन रहा है, जन्मभूमि बन रही है, और ये बहुत बहुत ऐतिहासिक, जब हम देख रहे हैं कि पुष्पक विमान से लंका से भगवान श्री राम अयोध्या पधारे थे, और जो पहली एयरलाइंस जो वहां आ रही है अब, उसका नाम भी पुष्पक रखा गया। ऐसे बहुत सारे ऐसा लगता है कि सिंबलाइज करेक्टर्स हैं जिससे भारत की भारतीयता का या भारत की आत्मा का साक्षात विश्व इस दिनांक से, स्थिति से करने वाला है।
आपने ठीक कहा, अपने यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने भी कहा है कि अपनी विरासत पर हमको स्वाभिमान होना चाहिए, अभिमान का भाव होना चाहिए।
हम्म।
हमारा जो जो कुछ श्रेष्ठ है उसके प्रति हमको अभिमान का भाव होना चाहिए। अपना जो श्रेष्ठ है उसको हम अपनाएं, अपने मन में किसी प्रकार की हीनता का भाव नहीं रहे। और यह जो स्वदेशी का विचार है, माने स्वदेशी का विचार है कि जो हमारा प्राचीन श्रेष्ठ है वो आज के युग के अनुरूप हो, और जो विश्व भर में जो श्रेष्ठ है वो हमारी आवश्यकताओं के, हमारी इस धरती की आवश्यकताओं के, हमारे देश की जलवायु और बाकी सबको ध्यान में रख करके उसको हम उसके अनु, अनुरूप डाल करके उसका उपयोग करें, उसको अपने जीवन में अपनाएं, अपने समाज में अपनाएं, अपने घर में, कार्यालय में, सब जगह अपनाएं। तो इस प्रकार का यह जो भाव है यह आना चाहिए। एक बहुत बड़ी समस्या आज विश्व झेल रहा है, पर्यावरण की समस्या।
जी। हम्म।
उस पर्यावरण की समस्या के समाधान के लिए सरकारें, बड़े-बड़े संस्थान सब कुछ कर रहे हैं, वो चिंता भी बहुत कर रहे हैं, लेकिन हर एक व्यक्ति का भी तो उसमें कुछ योगदान है।
बिल्कुल।
तो मैं मेरे जीवन की दैनंदिन क्रियाओं में पानी की बचत कैसे कर सकता हूँ? क्या मैं ब्रश करता हूँ तो नल को चलाए रखता हूँ?
ठीक बात।
क्या मैं शेव बनाता हूँ तो नल को चलाए रखता हूँ? सर्दियों में भी हमारे घर में अतिथि आते हैं तो उनको पूरा ग्लास भरता हूँ क्या?
ठीक है।
आधे गिलास से भी काम चल सकता है।
जी।
ऐसे पर्यावरण से संबंधित कोई पौधारोपण है, जल का संरक्षण है, ऐसे ही सिंगल यूज जो प्लास्टिक है उसको उपयोग मैं नहीं करूंगा, इस प्रकार का संकल्प मैं कर सकता हूं क्या?
हम्म।
इस प्रकार का निश्चय यह हर एक व्यक्ति को, परिवार को, समाज को, सबको मिलकर करना है। आखिर तो
संकल्प सारे छोटे छोटे संकल्प हैं जिन पर हमें ध्यान देना पड़ेगा। वो कहते भी हैं कि छोटी छोटी मगर मोटी बातें और छोटी छोटी चीजों से मिलकर के एक संसार बनता चला जाता है। हम राजस्थान से रिश्तों की बात कर रहे थे जब जन्मभूमि की बात, इस मंदिर की बात हुई और हमने सुना कि राजस्थान से जो जो पत्थर गया है उसी से इस मंदिर का निर्माण, हम बंशी पहाड़पुर की बात उसमें बहुत विशेषता के साथ में कर सकते हैं कि कैसे राजस्थान से इस AYODHYA DHAM का रिश्ता रहा है। डॉक्टर साहब,
यह बहुत आपने अच्छा सवाल किया है। वास्तव में राजस्थान के लोगों का इस RAM MANDIR के निर्माण में अत्यधिक योगदान है।
जी।
यह जो समर्पण निधि का योगदान है वह भी RAM MANDIR के लिए राजस्थान का सर्वाधिक है संपूर्ण देश भर में। और यह जो आपने बताया अपने यहाँ का जो बंशी पहाड़पुर है उसका जो लाल पत्थर है यह यहाँ से विशेष रूप से RAM MANDIR के निर्माण के लिए गया है। और सौभाग्य से अपने ही राजस्थान के कुछ बड़ी मात्रा में कारीगर भी यह RAM MANDIR के लिए वहाँ गए हुए हैं और RAM MANDIR के लिए राजस्थान का वास्तव में विशेष योगदान है।
जी।
और यह हम सबके लिए अत्यंत सौभाग्य की और संतोष का विषय है कि ऐसे भव्य भगवान राम के मंदिर के लिए हम सबका मिलकर के योगदान अच्छी मात्रा में हो सका है। यह राम की कृपा ही मानना चाहिए।
ये जो पूरा का पूरा जो कार्यक्रम हो रहा है, बड़ा बहुत वृहद आयोजन है, बहुत ऐतिहासिक आयोजन है। आ, ऐसा सुनने में आया कि लगभग सात हजार अतिथि जो है वहां पर पहुंचने वाले हैं, जिसमें बड़ी संख्या जो है वो साधु संतों की रहने वाली है। तो थोड़ा सा आयोजन के बारे में भी आप दर्शकों को बताइए।
यह जो अभी 22 जनवरी को कार्यक्रम होने वाला है प्राण प्रतिष्ठा का, और साथ-साथ में निर्माण का काम भी चल रहा है।
जी। हाँ जी।
और निर्माण का काम चलने के कारण से वहाँ बहुत बड़ा स्थान यह प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के लिए उपलब्ध नहीं है, इसलिए सीमित संख्या में ही वहाँ राम भक्त उस दिन पहुँच सकेंगे। और चूंकि यह संपूर्ण आंदोलन यह साधु संतों के नेतृत्व में हुआ है, इसलिए संपूर्ण देश भर में विभिन्न संप्रदायों के विभिन्न आध्यात्मिक धाराओं के ऐसे साधु संत यह केवल भारत से नहीं तो विश्व भर से वहाँ पहुँचने वाले हैं। और कुल मिलाकर के 7000 अतिथियों में से लगभग साढ़े चार अतिथि यह साधु संत ही होंगे और बाकी दो ढाई हजार लोग यह संपूर्ण देश भर में जिनका समाज जीवन में श्रेष्ठ स्थान है विभिन्न विधाओं में, वो चाहे राजनीतिक क्षेत्र हो, वो सामाजिक क्षेत्र हो, वो सिनेमा का क्षेत्र हो, वो लेखन का क्षेत्र हो, वो मीडिया में विभिन्न प्रकार के ऐसे लोग हों जो बहुत बड़े उद्योगपति हैं, वो भी रहेंगे इसमें।
जी।
ऐसे विभिन्न विधाओं के लोग यह लगभग ढाई हज़ार के लगभग रहेंगे और यह कार्यक्रम बहुत भव्य होने वाला है, क्योंकि अपने देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी रहने वाले हैं और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के परम पूजनीय सरसंघ चालक मोहन भागवत जी की भी उपस्थिति उस दिन रहेगी और साथ में ही उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी भी उसमें प्रमुख यजमानों में इस प्रकार से रहने वाले हैं।
जी। जी।
पूर्व में ही 22 जनवरी के पूर्व ही, कई दिनों पूर्व से 15 जनवरी के पश्चात ही, मल मास के पश्चात वहाँ विभिन्न प्रकार के अनुष्ठान संपन्न होने वाले हैं।
जी।
संपूर्ण देश भर के ऐसे चुनिंदा यह आ, मंत्र जानने वाले और पुजारी ऐसे श्रेष्ठ विद्वान वहाँ पहुँचेंगे और ऐसा भव्य एक आयोजन यह सब होने वाला है।
ये आयोजन की अगर हम उसकी परिणाम की बात करें, इसे फलीभूत होने की बात करें, क्योंकि इससे जैसा मैंने कार्यक्रम की शुरुआत में भी कहा कि हम लोग पोल्स की बात करते थे कि एक मैका है, एक वेटिकन है, AYODHYA DHAM, तो पूरे विश्व जो है उसको देख रहा है। इससे भारत की राजनीतिक व्यवस्था में, भारत की सामाजिक व्यवस्था में, भारत की अर्थव्यवस्था में, युद्ध नीति में, बहुत सारी चीजों में, क्योंकि कोई भी क्षेत्र अयोध्या से अछूता नहीं रहने वाला है। जब हम राम राज्य की बात करते हैं तो राम राज्य में तो सब कुछ आता है।
आपने ठीक कहा, वास्तव में अयोध्या यह पूर्व में भी भारत की सांस्कृतिक राजधानी रही है।
हम्म। जी।
एक हजार वर्षों का आक्रांताओं का काल और हम संघर्ष में रहे, उसके कारण से इसका वह जो सांस्कृतिक स्वरूप है वो ध्वस्त हो गया, तिरोहित हो गया। अब वह सांस्कृतिक स्वरूप पुनः प्रारंभ हो रहा है, जागृत हो रहा है और यह विश्व की सांस्कृतिक राजधानी बनकर के उभरेगा और इससे मानव का जो जीवन का लक्ष्य है, भौतिक और आध्यात्मिक उन्नति दोनों, यह इसमें से होती हुई दिखाई देगी। संपूर्ण विश्व में यह सब प्रकार के भौतिक विकास का भी हमको दिखेगा और आध्यात्मिक विकास जो कि मानव जीवन के लिए जरूरी है, अंततोगत्वा आध्यात्मिक उन्नति के द्वारा ही मानव को मोक्ष प्राप्ति, यह जो जीवन का लक्ष्य है मनुष्य जीवन का, वो प्राप्त होता है। तो उस प्रकार की भावधारा संपूर्ण विश्व में रहेगी और भारत में जिस प्रकार का यह हो रहा है उससे विशेषकर अयोध्या जी में और संपूर्ण विश्व भर में ऐसे सांस्कृतिक धार्मिक स्थानों पर पर्यटन और तीर्थाटन यह सात्विक भाव से बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ेगा, तो इसके द्वारा अर्थ की दृष्टि से और विभिन्न प्रकार के क्षेत्रों में यह उन्नति होना इसका स्वाभाविक परिणाम यह होता हुआ दिखाई देगा।
जी। डॉक्टर साहब, चूंकि आपने बताया कि विश्व भर से यहाँ पर जो लोग आने वाले हैं जिनको निमंत्रण प्राप्त हुआ है, लेकिन भारत में रहने वाला प्रत्येक व्यक्ति उसकी भी इच्छा कर रही है कि वो भी रामलला के दर्शन करे। अब वहां जाकर के नहीं कर सकता तो किस तरीके की व्यवस्था आज हम देख रहे हैं? कलश यात्राओं की बात हो रही है, अभिमंत्रित पीले चावल की बात हो रही है, बहुत संक्षिप्त में क्योंकि समय बहुत कम रह गया है।
देखिए, राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ने यह आह्वान किया है कि उन्होंने वहां से अभिमंत्रित यह पीले चावल भेजे हैं। संपूर्ण देश भर के ग्रामों में मंदिरों के द्वारा, समाज के द्वारा और कलश यात्राओं के रूप में वो संपूर्ण देश भर में वितरित हुए हैं। और यह आमंत्रण दिया जा रहा है कि 22 तारीख को, 22 जनवरी को जिस दिन वहाँ प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम चल रहा होगा, आप अपने निकट के किसी भी मंदिर में पधारें, पहले से ही योजना करें और उस मंदिर में 11 बजे से 1 बजे तक जब वहाँ कार्यक्रम चलेगा तो वहाँ रहें।
जी। हम्म।
टीवी पर एलईडी के माध्यम से उस कार्यक्रम को मिल करके सब लोग देखें, साथ में वहाँ पर भजन कीर्तन का कार्यक्रम करें, श्री राम जय राम जय जय राम यह विजय मंत्र इसका जाप करें और जब वहाँ आरती हो रही हो वहाँ आरती करें और उसके बाद सामूहिक रूप से मिलकर के प्रसाद ग्रहण करें और रात्रि में अपने घरों पर कम से कम न्यूनतम पांच दीपक लगाएं। ऐसा यह आमंत्रण लेकर के लगभग चार साढ़े चार लाख गांवों तक सभी कार्यकर्ता, सभी हिंदू जो राम भक्त हैं, ऐसे लोग गए हैं और उन्होंने न्योता दिया है।
जी।
और इस कार्यक्रम का संपन्न होने के पश्चात वो सपरिवार AYODHYA DHAM भगवान राम के दर्शन करने के लिए पधारें।
बहुत सुंदर बात आपने कही है। और हम लोग हमेशा देखते हैं ग्रेगोरियन कैलेंडर जब 1 जनवरी आता है तो नूतन वर्ष का अभिनंदन किया जाता है, लेकिन ये जो 22 जनवरी कूर्मा द्वादशी है, ये 500 वर्षों के पश्चात हम सब के लिए एक दीपावली के से भी बड़ा त्योहार के तरीके से, उत्सव के तरीके से, क्योंकि कहते हैं उत्सव का मतलब तो उच्चता का प्रसव होता है और ये वैसा ही है, तो इसको उसी तरीके से लेकर के हम सब आगे बढ़ें और राममय इस वातावरण को करें, इस देश को राममय करें, अपने अंदर रामत्व लेकर के आए। और जिस तरीके से जो एक उक्ति की बात आती है कि निश्चरहीन करूंगा धरती, यह प्रण है श्री राम का, और जब तक काम न पूरा होगा नाम नहीं विश्राम का, तो ये अंत नहीं, ये आरंभ है और एक शंखनाद होगा भारत की उच्चता के शिखर पर पहुंचने का, चाहे वो भौतिकता की बात हो, चाहे वो आध्यात्मिकता की बात हो। और उसका प्रथम दिवस अगर कोई होगा तो वो होगा 22 जनवरी 2024। बहुत धन्यवाद हमारे सभी दर्शकों का और डॉक्टर साहब आपका बहुत धन्यवाद इस चर्चा में सहभागी होने वाले।
सभी को नमस्कार, धन्यवाद।
जय श्री राम।
जय श्री राम।